दुनिया में अब तक का सबसे विशाल, भव्य और ऊंचा मंदिर वृंदावन में बनाया जा रहा है। भगवान कृष्ण को समर्पित इस मंदिर का नाम चंद्रोदय मंदिर रखा गया है। यह मंदिर कुतुब मीनार से भी तीन गुना ऊंचा होगा। इतना ही नहीं, इस मंदिर की नींव दुनिया के सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा से भी गहरी होगी। वृंदावन चंद्रोदय मंदिर की ऊंचाई 700 फुट अथवा 210 मीटर के लगभग होगी। दिल्ली में बहत्तर दशमलव पाँच मीटर के कुतुब मीनार से इसकी ऊंचाई लगभग तीन गुना ज्यादा होगी, जिसके कारण पूर्ण होने पर यह विश्व का सबसे ऊंचा धर्मालय बन जाएगा। इसके गगनचुंबी शिखर के अलावा इस मंदिर की दूसरी विशेष आकर्षण यह भी है कि मंदिर परिसर में 26 एकड़ के भूभाग पर चारों ओर 12 कृत्रिम वन बनाए जाएंगे। मंदिर के वन क्षेत्र को कुछ ऐसा बनाने का प्रयास किया जा रहा है जैसा विवरण कृष्ण साहित्य में मिलता है। पूरी तरह से तैयार होने के बाद यह मंदिर कृष्ण भक्तों की वृंदावन की कल्पना को पूरी तरह से साकार करेगा। तो इस video me ham जानेंगे कि क्या है चंद्रोदय मंदिर और इसमें कौन-कौन सी सुविधाएं और क्या-क्या चीजें बनाई जाएंगी। तो video को अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल facts creatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें। वृंदावन चंद्रोदय मंदिर विश्व का सबसे लंबा मंदिर है जो अभी मथुरा के वृंदावन में अंडर कंस्ट्रक्शन है। इस मंदिर की कुल लागत 300 करोड़ रुपए के आसपास है। यह इस्कॉन बेंगलोर द्वारा बनाया जा रहा है। अब तक का सबसे महंगा मंदिर। इस मंदिर के पद चिन्ह 5 एकड़ में फैले हुए हैं और इसकी लंबाई लगभग 700 फीट बताई जा रही है। कई मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस मंदिर को बनाने में लगभग 700 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च होंगे। मंदिर की सबसे ऊंची मंजिला इमारत का नाम ब्रजमंडल दर्शन रखा गया है। यहाँ से ब्रज के क्षेत्र, धार्मिक स्थानों और ताजमहल तक को दूरबीन से देखा जा सकेगा। पूरे मंदिर का भ्रमण करने में श्रद्धालुओं को 3 से 4 दिन लगेंगे। पूरी बिल्डिंग में 511 पिलर होंगे। इन पर पूरी बिल्डिंग का वजन 5 लाख टन होगा, जबकि ये पिलर 9 लाख टन वजन सह सकते हैं। मंदिर के लिए हाई स्पीड लिफ्ट तैयार की जा रही है। इस मंदिर की सबसे खास बात यह है कि यदि किसी तूफान की वजह से बिल्डिंग 1 मीटर झुक भी गई तो भी लिफ्ट सीधी चलती रहेगी। इसकी गति और दिशा में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। परंपरागत द्रविड़ और नगर शैली में बनाया जा रहा यह मंदिर 200 सालों में अब तक का सबसे मॉडर्न मंदिर होगा, जिसमें 4D तकनीक द्वारा देवलोक और देवलीलाओं के दर्शन भी किए जा सकेंगे। इसके अलावा इसमें श्री कृष्ण के जीवन लीलाओं को जानने के लिए लाइब्रेरी और अन्य माध्यम भी बनाए जाएंगे। इस मंदिर में वर्ष भर में आने वाले विभिन्न तरह के धार्मिक पर्वों और त्योहारों को मनाया जाएगा। आने वाले समय में यह मंदिर हिंदुओं के लिए एक बहुत बड़ा दार्शनिक स्थान होगा। इस मंदिर को चारों तरफ से विभिन्न प्रकार की वनस्पतियों और पौधों से सजाया जाने वाला है। यह मंदिर 26 एकड़ जमीन में इन वनस्पतियों के साथ फैला हुआ होगा। इसमें कुल 12 वन भी होंगे जिनका आध्यात्मिक महत्व होगा।
इसमें विभिन्न तरह की वनस्पतियां, हरी चराई, विभिन्न दुर्लभ फलों और फूलों के पेड़ पौधे मौजूद होंगे। इसके अलावा साफ पानी की झील, झरना आदि जिनका वर्णन हमारे श्रीमद् भागवत श्री कृष्ण के अनमोल वचन में किया गया है, वे सब इस मंदिर में मौजूद होगा, ताकि यहाँ पर आने वाले श्रद्धालुओं को भगवान श्री कृष्ण के समय के वृंदावन का आभास हो पाएगा। यह मंदिर विश्व प्रसिद्ध दुबई स्थित बुर्ज खलीफा से भी आगे निकलने वाला है। इस मंदिर की नींव बुर्ज खलीफा से भी गहरी बनाई गई है। बुर्ज खलीफा की नींव 50 मीटर की है, परंतु इस मंदिर की नींव 55 मीटर की बनाई गई है ताकि इसकी ऊंचाई अधिक हो सके। इस फाउंडेशन में लगभग 511 कॉलम होने की खबर है। इस मंदिर में विभिन्न तरह के लाइट शो, ब्रिज मंडल परिक्रमा आदि विशेष आकर्षण के रूप में प्राप्त होंगे। यह मंदिर एक तरह से बहुत बड़ा महत्व रखने वाला मंदिर है। इस मंदिर के निर्माण से यह जगह एक टूरिस्ट प्लेस के रूप में भी विकसित हो जाएगा और राज्य सरकार को इसका अच्छा फायदा प्राप्त होगा। श्री ला प्रभुपाद इस्कॉन के संस्थापक ने साल उन्नीस सौ बहत्तर में श्री रूपा गोस्वामी के भजन कुटीर के समक्ष युक्तता वैराग्य के विषय में बताया था। इस समायोजन में इनके 12 से अधिक विदेशी अनुयायी थे। यहीं पर श्रीला प्रभुपाद ने कहा था कि जिस तरह हमने बड़ी इमारतों को बनाया है, ठीक उसी तरह से हम चाहें तो भगवान श्री कृष्ण का भी एक बहुत बड़ा मंदिर का निर्माण कर सकते हैं, जिससे मटेरियल इक्विटी का शुद्धिकरण हो सके। श्रीला प्रभुपाद के इस वक्तव्य से प्रभावित होकर इस्कॉन बेंगलोर के भक्तों ने इस मंदिर के प्रोजेक्ट का आरंभ किया। मार्च 2016 में होली के शुभ पर्व पर इस मंदिर की नींव मथुरा के वृंदावन में रखी गई। इस्कॉन का अनुमान ये है कि अगले पाँच वर्षों में ये मंदिर बनकर तैयार हो जाएगा। इस मंदिर के सफल निर्माण के बाद वृंदावन विश्व के मानचित्र पर एक नए सितारे की तरह चमक उठेगा। इसे बनाने की इच्छा इस्कॉन के संस्थापक श्रीला प्रभुपाद की है, जो अब पूरी होने की तैयारी पर है। इस मंदिर की संरचना में आईआईटी दिल्ली के सिविल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के इंजीनियर लगे हुए हैं, जिनके स्ट्रक्चर कंसल्टेंट संयुक्त राज्य अमेरिका के थॉर्नटन टॉमसटी हैं। इस मंदिर के निर्माण के लिए मुख्य आर्किटेक्ट के रूप में गुड़गांव का इंजीनियर स्टूडियो प्राइवेट लिमिटेड और नोएडा स्थित क्विंटेसेंस डिजाइन स्टूडियो है। ये दोनों कंपनियां इस मंदिर के लैंडस्केपिंग के सारे काम करेंगी। इसके बाद एच वी एच सी यानी हीटिंग, वेंटिलेशन और एयर कंडीशनिंग का काम गुप्ता कंसल्टेंट और एसोसिएट्स द्वारा और सभी तरह के अन्य इलेक्ट्रिक फिटिंग और वायरिंग के लिए डब्ल्यू बी जी कंसल्टेंट को चुना गया है। इसके अलावा लाइट डिजाइन के लिए ऑस्ट्रेलिया की कंपनी काम कर रही है। इस तरह से इस मंदिर के निर्माण में कई बड़ी-बड़ी कंपनियां एक साथ काम कर रही हैं। इससे यह अनुमान लगाया जाता है कि यह मंदिर कितना भव्य होने वाला है। यह एक विश्व प्रसिद्ध मंदिर बनने जा रहा है, जहां पर देश विदेश से कई श्रद्धालु दर्शन के लिए आएंगे। इस वजह से यहां पर विशेष तरह की सुविधाओं का होना भी जरूरी है। इस मंदिर प्रांगण में श्रद्धालुओं को दी जाने वाली सुविधाएं हैं, जैसे कि यहाँ पर एक हेलीपैड भी बनाया जाएगा। यहाँ पर 12 एकड़ जमीन गाड़ियों की पार्किंग के लिए रखी गई है। यहाँ पर खाने और पीने के लिए कैंटीन की व्यवस्था भी की जाएगी। इंडोर राधा कृष्णा रिक्रिएशन पार्क को भी बनाया जाएगा। यहाँ पर कृष्णा हेरिटेज म्यूजियम भी बनाया जाएगा। यहाँ पर एक ऐसी जगह का निर्माण किया जा रहा है जहाँ पर अकीक टेलीस्कोप लगा हुआ रहेगा। इस टेलीस्कोप से श्रद्धालु पूरा वृंदावन देख पाएंगे। इस मंदिर प्रांगण में विद्या मंदिर चंद्रोदय थीम पार्क भी होगा। मंदिर के अंदर एक कैप्सूल एलिवेटर भी लगाया जाएगा।
वैदिक साहित्य के अनुसार ब्रह्मांड के विभिन्न तरह के सौर मंडलों का प्रकाश और ध्वनि पर आधारित प्रदर्शन होगा। यह मंदिर 30 एकड़ के जंगल से घिरा हुआ होगा। इस मंदिर में हिंदू संस्कृति में आने वाले विभिन्न तरह के श्री कृष्ण संबंधित पर्व त्योहारों को मनाया जाएगा। यहाँ के मुख्य त्योहारों में रथ यात्रा, पालकी उत्सव, झूलानोत्सव आदि बड़े धूमधाम से मनाए जाएंगे। साथ ही यहाँ सबसे ज्यादा धूमधाम से मनाया जाने वाला त्योहार श्री कृष्ण जन्माष्टमी है, जिसे यहाँ बहुत ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। इन पर्व त्योहारों के दौरान विभिन्न तरह की सांस्कृतिक प्रोग्रामों का समायोजन भी किया जाता है। इस मंदिर में विभिन्न तरह के सामाजिक गतिविधियों को भी शामिल किया जाएगा, जैसे कि ब्रज के गरीब बच्चों के लिए अच्छे पात्र मिड डे मील की व्यवस्था की जाएगी। वृंदावन की विधवाओं के लिए विभिन्न कल्याणकारी कार्य किए जाएंगे। यमुना नदी को उसके पुराने सौंदर्य में वापस लाया जाएगा। गाय चूंकि श्री कृष्ण को अति प्रिय थी और आज भी ब्रज का एक महत्वपूर्ण अंश है, अतः गौ सेवा के लिए गौशाला का निर्माण भी किया जाएगा। तो दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? पसंद आए तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल facts creatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें।